बाबाजान, बाबाजान, बेटो, तुमने सिकंदर से जूट क्यूं बोला? तिलावेज हम तुमसे पूछ रहे हैं सिकंदर से जूट क्यूं बोला? तुम कुछ भी कहने से पहले, इतना याद रखना, कि हम छूट नहीं सुन सकते, हमारी एक बेटी ने हमारी इज़त में लाम करती, अगर दूसरी ने भी ऐसा किया ना, तो हम बरदास्ट ने करवाएंगे, अगर हम ऐसा सोचे भी तो हमारी सांसे रुख जाएं बाबाजा, कभी आपसे छूट नहीं कहेंगे, वो मुबाइल हमें एक आंटी ने दिया है, जिन से कुछी अर्सा पहले हमारी मुलाकात हुई, और हम उनके बहुत करीब हो गए, को हमें अपनी बेटी दिखाए देती और हम, हमें बहुत अपनायत महसूस होती हैं उनसे, उनने जबरदस्ती हमें मुबाइल दे दिया ताके हम उनसे बात कर सके, अगर तुम चानती थी कि सकंदर को यह बात पसंद नहीं आती, घबराकर हमने आपका नाम ले लिया, तिलावेज, अगर तुम चानती थी कि सकंदर को यह बात पसंद नहीं आएगी, तो बेटा तुम्हें फिर यह मुबाइल नहीं लेना चाहिए था, शोहर के अतात करना तुम पर फर्ज है बेटा, हम अपना फर्ज भूले नहीं हैं बाबाचा, वो बहुत बाज़ित थी, हम इनकार नहीं कर सके हुआ।